हेलो फ्रेंड्स तो स्वागत है आप सभी लोगों का मेरे fried moni channel पर। तो गाइस आज के रेसिपी में हम बनाएँगे Paneer Butter Masala, जो बहुत ही यमी बनने वाला है। तो बस करना क्या है, यहाँ पर आप लोग अपने हिसाब से पनीर लेना, दो मीडियम साइज़ का प्याज लेना और दो मीडियम साइज़ के टमाटो लेना। अच्छे से इनको स्लाइस में कट कर लेना। फिर यहाँ पर कुछ मसाले निकाल लेना, जैसे कि हल्दी पाउडर, मिर्ची पाउडर, चाट मसाला, मैगी मसाला, पनीर मसाला और नमक। कुछ खड़े मसाले लेना, जैसे कि दालचीनी, लौंग, इलायची, तेज़पत्ता और दो सूखी लाल मिर्चियाँ। फिर यहाँ पर एक पैन ले लो जिसमें ना बटर का क्यूब ऐड करो और यहाँ पर हल्का सा ना ऑयल ऐड कर लो और इनको ना अच्छे से गरम कर लो। जैसे ही अच्छे से गर्म हो जाए ना तो सबसे पहले हमें यहाँ पर ऐड करना है पनीर के क्यूब, जिसको अच्छे से हमें यहाँ पर भूनना है और इनको तब तक भूनेंगे जब तक ये अच्छे से गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाएँगे। तो इनको लो फ्लेम पे ही भूनेंगे, हाई फ्लेम पे हम इनको बिल्कुल भी नहीं भूनेंगे। तो इनको अलट पलट करके ना दोनों साइड से हमें अच्छे से गोल्डन ब्राउन कर लेना है। तो देखो मैंने ना इनको अच्छे से गोल्डन ब्राउन कर लिया है। देखो इस तरीके का आप लोग भी इसमें कलर लेकर आना, उसके बाद ही हम इसको अच्छे से एक प्लेट में निकाल लेंगे। और याद रखना हमें इनको लो फ्लेम पे ही भूनना है, हाई फ्लेम पे बिल्कुल भी नहीं भूनेंगे। फिर उसी ऐड ऑयल में ऐड कर लेना बटर का क्यूब और इसको अच्छे से गर्म कर लेना। फिर यहाँ पर अपने सारे खड़े मसाले ऐड करना और इनको ना लो फ्लेम पे हल्का हल्का सा भून लेना। हमें मसालों को ज़्यादा नहीं भूनना है, बस हल्का हल्का सा ही भूनेंगे, क्योंकि अगर मसाले जल जाएँगे ना तो बिल्कुल भी टेस्ट नहीं आने वाला है। तो बस हल्का हल्का सा भूनने के बाद तीन से चार इसमें लहसुन की कलियाँ ऐड करना और यहाँ पर अपना ये स्लाइस में कट किया हुआ प्याज ऐड कर लेना और इसको अच्छे से मिक्स करते हुए हमें इसमें भूनना है। इसको तब तक भूनते जाना जब तक ये अच्छे से सॉफ्ट नहीं हो जाएँगी। तो जैसे ही अच्छे से सॉफ्ट हो जाए ना, इसमें अपने टमाटर ऐड करना और इसको भी अच्छे से प्याज के साथ मिक्स कर देना। और जैसे ही टमाटर अच्छे से सॉफ्ट होने लगे ना, इसमें हल्के से काजू ऐड करना। काजू ऐड करने से क्या होगा, हमारी जो ग्रेवी है ना बहुत ही थिकी बनने वाली है। जैसे ही सभी चीज़ें अच्छे से सॉफ्ट होने लगे, इनको एक प्लेट में निकाल लो और इनको अच्छे से ठंडा कर लो। जैसे ही ठंडी हो जाए ना, यहाँ पर एक मिक्सी जार ले लो जिसमें ये सभी को ऐड करो और ना इसकी फ़ाइन प्यूरी बना लो। तो अच्छे से इनकी फ़ाइन प्यूरी बना लेना। उसके बाद यहाँ पर एक पैन लो जिसमें अच्छे से ऑयल ऐड कर लो, फिर से इसमें बटर का क्यूब ऐड कर लो। गाइस ये रेसिपी Paneer Butter Masala है तो इसमें बटर ज़्यादा ही जाने वाला है, तो आप लोग टेंशन बिल्कुल मत लेना और अच्छे से सभी को ऐड करना। फिर यहाँ पर अपनी प्यूरी को ना छन्नी से छान कर ऐड करना, क्योंकि ये जो ग्रेवी है ना हम बहुत ही स्मूदी बनाने वाले हैं। तो सबसे पहले हमें छन्नी में इसको छान लेना है। देखो इस तरीके से आप लोग इसको अच्छे से छान लीजिएगा तो जितनी भी अच्छे से हमारी स्मूदी ग्रेवी निकली है ना, देखो इसका टेक्सचर कितना अच्छा आया है। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
फिर यहाँ पर अपने सभी मसाले ऐड करेंगे जो हमने अच्छे से निकाल कर रख लिए थे और प्यूरी में ना इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। और फिर हम इसको ढककर ना 10 से 15 मिनट के लिए लो फ्लेम पे अच्छे से भुनने के लिए रख देंगे। तो लीजिए गाइस, हमारा मसाला बहुत अच्छी तरीके से भुन चुका है एंड आपको इसका कलर दिख रहा है ना, ऐसे ही आप लोग भी इसको बहुत अच्छे से भून लेना, क्योंकि जितना अच्छा हमारी ग्रेवी बनेगी ना उतना ही टेस्टी हमारा पनीर बनने वाला है। सभी पनीर के क्यूब ऐड कर लेना। उसके बाद यहाँ पर ना रोस्टेड कस्तूरी मेथी ऐड करना, जिससे कि ना इसका फ्लेवर और भी ज़्यादा अच्छा हो जाएगा। फिर यहाँ आप लोग मलाई ऐड करना, आप लोग यहाँ फ्रेश क्रीम भी ऐड कर सकते हैं। तो अच्छे से सभी को इसमें ऐड कर लेंगे। तो लीजिए भाई, हमारा ना यहाँ पर Paneer Butter Masala बनकर रेडी हो चुका है। आप लोग इसको किसी भी ओकेशन में बना सकते हैं या आप लोगों के घर पे छोटा मोटा सा फंक्शन होना, उसके लिए भी आप लोग ये रेसिपी ट्राई कर सकते हैं। आप लोगों को भी ना ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी। हल्का सा धनिया ऐड करके इसको मिक्स कर लेंगे और इसको ना आप लोग एक बाउल में निकालना। फिर आप लोग इसको सिंपल रोटी के साथ या बटर नान के साथ फटाफट से एंजॉय कर लेना। और अगर रेसिपी पसंद आ गई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। एंजॉय करना। Bye bye.